Hello everyone, I am Naveen और ये हमारी respiratory system सीरीज का नेक्स्ट लेक्चर है। इस लेक्चर में हम bronchopulmonary segments के बारे में स्टडी करेंगे। सो, इससे पहले के लेक्चर्स में हमने देखा था कि जो हमारे lungs हैं, राइट और लेफ्ट लंग, इन lungs में फर्दर डिवीजन्स होता है। ये lungs किसमें डिवाइड हो जाती हैं? लोब्स में, और लोब्स फर्दर डिवाइड हो जाते हैं सेगमेंट्स में। राइट lungs में हमारे पास में तीन लोब्स हैं, सुपीरियर लोब, मिडिल लोब और इंफीरियर लोब। और लेफ्ट लंग में हमारे पास में दो लोब्स हैं, सुपीरियर और इंफीरियर लोब। अब इन्हीं लोब्स में फर्दर सेगमेंट डिवीजन होता है। इन्हीं सेगमेंट डिवीजन को bronchopulmonary segments बोला जाता है, ठीक है। सो हम इस लेक्चर में bronchopulmonary segments के बारे में पढ़ते हैं। So basically what is the bronchopulmonary segment? Bronchopulmonary segments are the structurally and functionally independent unit of lung lobes supplied by a specific segmental bronchus and its vessels. तो bronchopulmonary segment क्या है? स्ट्रक्चरली और फंक्शनली, स्ट्रक्चरली मतलब स्ट्रक्चर से, संरचना से, फंक्शनली मतलब कार्य करने के बेस से, ठीक है। दोनों तरीके से क्या है, एक इंडिपेंडेंट यूनिट है। इंडिपेंडेंट मतलब जिसके पास में खुद से अपनी ब्लड सप्लाई और ब्रोंकस सप्लाई है, एक इंडिपेंडेंट यूनिट है जो कि लंग लोब, जो कि लंग लोब्स में प्रेजेंट होती है। Lungs लोब में ही फर्दर सेगमेंट डिवाइड होती है। सबसे पहले हमारे पास में क्या, सबसे पहले हमारे पास क्या होता है, lungs हैं, lungs के अंदर लोब्स आएँगे और लोब्स के अंदर, लोब्स के अंदर आते हैं सेगमेंट्स, ठीक है। तो ये क्या है, हमारे structurally and functionally independent unit है लंग लोब्स की, जो कि सप्लाइड होती है by a specific segmental bronchus and its vessels. Bronchus division पिछली ट्रेकियोब्रोंकियल ट्री में हम समझ चुके हैं कि कैसे ट्रेकियोब्रोंकियल डिवीजन होता है। Specific segment bronchus and its vessels. तो bronchopulmonary segment क्या है? Bronchopulmonary segments structurally और फंक्शनली इंडिपेंडेंट यूनिट होती है किसी लंग लोब की, जो कि सप्लाइड होती है एक स्पेसिफिक सेगमेंटल ब्रोंकस से और इसकी वेसल्स से। These segments are pyramidal in shape with apex toward the root of lung. Root of lung के बारे में हम स्टडी नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे। रूट ऑफ लंग क्या होता है, जैसे हम lungs को एक बलून मान के चलते हैं तो जो बलून का जो माउथ होता है, ठीक है, जहां से हम बलून में कुछ भी चीज को अंदर डाल सकते हैं, अंदर इंसर्ट कर सकते हैं, उसी तरीके से lungs में एक स्ट्रक्चर होता है, इसी स्ट्रक्चर को रूट ऑफ लंग बोला जाता है। रूट ऑफ लंग क्या करती है, एक स्पेस प्रोवाइड करती है जहां से lungs के अंदर वेसल्स, नर्व्स और अदर स्ट्रक्चर्स एंटर करते हैं, ट्रेकिया वगैरह एंटर करते हैं, ठीक है। तो ये सेगमेंट्स कैसे होते हैं, पायरामिडल शेप के होते हैं, पिरामिड के शेप के होते हैं, और इनका एपेक्स जो होता है, ठीक है, इनका जो एपेक्स है, एपेक्स मतलब सबसे ऊपर वाला जो पार्ट है वो कहाँ होता है, रूट ऑफ lungs की टॉर्ट, मतलब रूट ऑफ lungs की डायरेक्शन में डायरेक्टेड रहता है। Each segment has its own separate artery. जो, um, हर सेगमेंट के पास में अपनी एक सेपरेट आर्टरी होती है। Pulmonary veins runs in intersegmental planes between adjoining segments. जो पल्मोनरी वेन्स होती हैं, आर्टरी तो इनके पास में सबके पास में अलग अलग है, लेकिन जो पल्मोनरी वेन्स हैं ये क्या करती हैं, इंटरसेगमेंटल प्लेन्स के बीच में रन करती हैं। जैसे कि ये हमारा एक सेगमेंट हो गया है, ये अदर दूसरा सेगमेंट है, तो ये जो बीच का स्पेस है यहाँ पे क्या करेंगी वेन्स, यहाँ पे जो पल्मोनरी वेन्स है ये यहाँ पे रन करेंगी, ठीक है, और दोनों को सप्लाई प्रोवाइड करेंगी। जो बीच वाला स्पेस है इसमें क्या करेंगी, ये जो पल्मोनरी वेन्स है यहाँ पे ये रन करेगी और दोनों को सप्लाई प्रोवाइड करेगी, ठीक है। हम देखते हैं कि किसमें कितने सेगमेंट हमारे पास में प्रेजेंट होते हैं। तो ब्रोंकोपल्मोनरी सेगमेंट्स जो होते हैं हमारे पास में राइट लंग और लेफ्ट लंग में अलग अलग काउंटिंग में होते हैं। राइट लंग में ये कितने होते हैं, टेन होते हैं, और लेफ्ट लंग में एट टू नाइन इनका काउंटिंग होती है। तो अब राइट राइट लंग में हमारे पास में तीन लोब्स होते हैं, अपर लोब, मिडिल लोब और लोअर लोब, ठीक है। जो अपर लोब है, अपर लोब में हमारे पास में कौन कौन से सेगमेंट्स प्रेजेंट होंगे, एपाइकल, एंटीरियर एंड पोस्टीरियर, ठीक है। तीन यहाँ पे हम अपर लोब में हमारे पास में सेगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं, ब्रोंकोपल्मोनरी सेगमेंट्स। मिडिल लोब में दो होते हैं हमारे पास में, मीडियल और लेटरल। देखो इसे याद करने की क्या ट्रिक है, मीडियल मिडिल लोब, मिडिल लोब में फर्स्ट जो फर्स्ट वर्ड है, मिडिल में क्या आ रहा है, एम आ रहा है, और लोब में एल आ रहा है, तो इसे ध्यान रखेंगे M for medial, L for lateral, ठीक है। मीडियल और लेटरल दो इसमें ब्रोंकोपल्मोनरी सेगमेंट्स होते हैं। थर्ड हमारे पास में आता है लोअर लोब। तो लोअर लोब में हमारे पास में पांच सेगमेंट्स होते हैं। फर्स्ट आएगा सुपीरियर, फिर फोर हमारे पास में होते हैं basal segments, anterior basal, posterior basal, medial basal और लेटरल बेसल, ठीक है। तो इस तरीके से इसमें पांच सेग, पांच सेगमेंट हमारे पास में होते हैं। तो फाइव लोअर लोब में है, टू मिडिल लोब में है और थ्री अपर लोब में। टोटल मिला के हमारे पास में कितने सेगमेंट्स हो गए, दस सेगमेंट्स। अब देखो इन्हें आराम से याद किया जा सकता है। अपर लोब में एपिकल, एपिकल मतलब सबसे ऊपर वाला पार्ट है, एंटीरियर मतलब सामने वाला, पोस्टीरियर मतलब जो पीछे प्रेजेंट है। तो इस तरीके से तीन है। मीडियल लेटरल, इसका कोड है M for medial, L for lateral. अब इन्हें याद करना बिल्कुल सिंपल। देखो सुपीरियर, सुपीरियर मतलब जो कि सबसे ऊपर वाला पोर्शन है उसे सुपीरियर बोलेंगे। वहाँ की चार कैसे रहेंगे, बेसल हैं। अब बेसल कैसे याद करेंगे, चार हमारे पास में सरफेसेस होते हैं, हमने देखा था। देखो anterior surface, posterior surface, medial surface और लेटरल सरफेस। मीडियल मतलब बीच वाला, लेटरल मतलब साइड वाला, एंटीरियर और पोस्टीरियर मतलब आगे और पीछे वाले। तो इन्हीं सरफेस से ध्यान रखेंगे। अभी lungs में हमने सरफेस पढ़े थे, एंटीरियर सरफेस, पोस्टीरियर सरफेस, उसी तरीके से सरफेस से ध्यान रहेगा कि ये चार बेस बेसल होते हैं, एक सुपीरियर है और चार बेसल है। बेसल कौन कौन से हैं, एंटीरियर, पोस्टीरियर, मीडियल और लेटरल। इस तरीके से चार बेसल सेगमेंट्स होते हैं। अब लेफ्ट लंग में बात करते हैं तो लेफ्ट लंग में एट टू नाइन हो, एट टू नाइन होते हैं, ठीक है। तो अपर लोब और लोअर लोब दो टाइप के हम यहाँ पे हमारे पास में लोब्स प्रेजेंट है। इन लोब्स में हमारे पास में सेगमेंट कौन से हैं, तो अपर लोब में फोर सेगमेंट्स होते हैं, इनको देखते हैं। एपिको पोस्टीरियर, देखो जैसे यहाँ पे एपिकल था, एंटीरियर और पोस्टीरियर था राइट में, यहाँ पे एपिकल और पोस्टीरियर सेगमेंट आपस में फ्यूज हो गए हैं, ठीक है। उन्होंने दो मिलकर एक यहाँ पे स्ट्रक्चर बना लिया, एक एक सेगमेंट बना लिया है। तो इसको क्या बोलेंगे, एपिको पोस्टीरियर सेगमेंट। इसके अलावा एंटीरियर सेगमेंट भी यहाँ पे प्रेजेंट होता है। इसके अलावा यहाँ पे दो लिंगुला सेगमेंट्स प्रेजेंट होते हैं, इसको बोलते हैं लिंगुला सुपीरियर और लिंगुला इंफीरियर। अब लिंगुला एक ह्यूज टॉपिक है, इसको हम नेक्स्ट लेक्चर में स्टडी करेंगे, ठीक है।
इसके अलावा हमारे पास में लोअर लोब्स में भी चार सेगमेंट्स होते हैं। कौन कौन से? सुपीरियर सेगमेंट प्रेजेंट है, सेम ही है, बस केवल इसमें दो सेगमेंट आपस में फ्यूज हो गए हैं। सुपीरियर सेगमेंट सेम रहेगा, एंटीरियर और मीडियल, देखो यहाँ पे एंटीरियर, पोस्टीरियर, मीडियल और लेटरल थे, यहाँ पे एंटीरियर और मीडियल ने आपस में मिलकर क्या बना लिया, एक कंबाइंड सेगमेंट बना लिया है, इसको बोलेंगे एंटीरियर मीडियल बेसल सेगमेंट। इसके अलावा पोस्टीरियर बेसल और लेटरल बेसल, तो इस तरीके से चार लोअर लोब में है और फोर अपर लोब में है, तो फोर टू फोर एट, कभी कभी नाइन सेगमेंट्स भी प्रेजेंट होते हैं यहाँ पर, ठीक है, एट टू नाइन सेगमेंट्स होते हैं, एक मिडवे है, ठीक है। तो इस तरीके से हमारे पास में ब्रोंकोपल्मोनरी सेगमेंट्स होते हैं। तो ब्रोंकोपल्मोनरी सेगमेंट्स बेसिकली समझ आ गए होंगे क्या होता है। तो ब्रोंकोपल्मोनरी सेगमेंट्स हमारे पास में क्या है, स्ट्रक्चरली और फंक्शनली इंडिपेंडेंट यूनिट है। किसकी? लंग लोब्स की, लंग्स लोब्स की इंडिपेंडेंट यूनिट है फंक्शनली एंड स्ट्रक्चरली। इनका क्या होता है, स्पेसिफिक सेगमेंटल ब्रोंकस होता है और बेसल्स इसमें स्पेसिफिक बेसल्स भी इनमें प्रेजेंट होती है, ठीक है। ये सेगमेंट पैरामिडल शेप्स के हैं और क्या करते हैं, अपेक्स इनका, अपेक्स मतलब सबसे ऊपर वाला जो पोर्शन होता है, ठीक है, वो कहाँ डायरेक्टेड रहता है, रूट की डायरेक्शन में डायरेक्टेड रहता है, ठीक है, रूट, रूट की डायरेक्शन में प्रेजेंट होता है अपेक्स इनका। ईच सेगमेंट इस, आ, हर एक सेगमेंट के पास में सेपरेट आर्टरी प्रेजेंट है और हर एक जो सेगमेंट है, आ, जो दो सेगमेंट्स हैं उनके बीच में जो इंटरसेगमेंटल प्लेन है उसमें बेसल्स रन कर रही हैं जो कि इनको सप्लाई प्रोवाइड कर रही है। अब जो bronchopulmonary segment राइट लंग में टेन होते हैं और लेफ्ट लंग में एट टू नाइन होते हैं, ठीक है। अपर लोब में थ्री, मिडिल लोब में टू और लोअर लोब में फाइव और लेफ्ट लंग में अपर लोब में फोर और लोअर लोब में फोर, इस तरीके से हमारे पास में ब्रोंकोपल्मोनरी सेगमेंट होते हैं। तो आई होप कि ब्रोंकोपल्मोनरी सेगमेंट्स क्लियर हो गए होंगे इस लेक्चर में। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम रूट ऑफ लंग के बारे में स्टडी करेंगे।